हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग? Kuhu International School online platform पे आप सभी का स्वागत है बच्चों। हम लोग जो है मोल कॉन्सेप्ट देख रहे थे, उसके अंदर हम लोगों ने सारे बेसिक कंसेप्ट ले लिए हैं अब तक केमिस्ट्री के। तो इसी सीरीज में हम लोगों ने ऑक्सीडेशन नंबर निकालना भी सीख लिया है। तो ऑक्सीडेशन नंबर निकालना सीख लिया है। अब हम लोग ऐसी चीज़ निकालना सीख रहे हैं जिसके बिना हमारा काम आगे चलेगा ही नहीं। ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है मैंने इसलिए सिखाया आपको क्योंकि वैसे तो ये जो टॉपिक था ऑक्सीडेशन नंबर निकालना, find out the oxidation number, ये आता था रेडॉक्स रिएक्शन में, है ना। लेकिन मैंने आपको रेडॉक्स रिएक्शन की थोड़ी सी डेफिनेशन वगैरह बताई और वहाँ पे ऑक्सीडेशन रिडक्शन के बारे में बताया। उसके बाद में मैंने आपको ऑक्सीडेशन नंबर निकालना सिखाया। ये सारी चीज़ें निकालना सिखाना जरूरी थी क्योंकि ये चीज़ें आपका वेट नहीं करने वाली कि आप जाके chapter number eight redox reaction पढ़ो, ओके। तो उससे पहले हम लोगों ने ये चीज़ इसलिए पढ़ी है क्योंकि इनके बिना हमारा काम नहीं चलने वाला। फिर बार बार में हम लोग मुंह ताकेंगे इधर उधर, तो इसलिए मैंने यहाँ पे बेसिक कंसेप्ट में पढ़ा दिया। अब बेसिक कंसेप्ट में दूसरी चीज़ है वो हम लोग सीखने जा रहे हैं, क्योंकि इसके बाद में हम लोग सीधा स्किप मारेंगे सेकंड चैप्टर को, थर्ड चैप्टर पर पहुंच जाएंगे पीरियोडिक टेबल पे। क्लियर? जो चीज़ें हमें रिक्वायरमेंट है वो हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं, ठीक है, बेसिक कंसेप्ट में। तो इसके बाद में अब हमारा टॉपिक आ रहा है the shape of the orbital, है ना। Shape of the orbital, orbital क्या होते हैं ये हम लोग पहले देख चुके हैं। Orbital where the electrons are present, resides in the electrons, है ना। जिनके अंदर इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं उनको हम लोग ऑर्बिटल्स कहा कहते हैं। लेकिन ऑर्बिटल्स होते कहाँ हैं? सबसेल में। और सबसेल कहाँ होते हैं? ऑर्बिट्स के अंदर। क्लियर? तो इलेक्ट्रॉन का हमें कोई भी इलेक्ट्रॉन आपके वहां पर एंटर कर रहा है किसी भी एलिमेंट में, तो एक्चुअल में वो जा कहाँ रहा है इसके बारे में हमें ऑर्बिटल्स बताते हैं। और ऑर्बिटल्स आपको पता लग गए तो किसी भी इलेक्ट्रॉन का आप कंप्लीट एड्रेस बता सकते हो कि वो कहां पर होगा। क्लियर? कैसे बताएगा वो तो हम लोग आगे देखेंगे, लेकिन आपको क्या करना है, सबसे पहले शेप ऑफ द ऑर्बिटल्स देखना है। ऑर्बिटल की शेप किस टाइप की होती है। क्लियर? तो हमारी जो नेक्स्ट हेडिंग है वो यही है, shape of the orbitals. Orbitals, ठीक है। ये तो हम लोग जान चुके हैं कि ऑर्बिट, ऑर्बिट के और भी बहुत सारे नाम है। क्या है? एनर्जी शेल्स, एनर्जी लेवल्स, है ना, main energy level. Clear? Orbit के अंदर क्या होता है? सबसेल। और सबसेल के अंदर क्या होता है? ऑर्बिटल्स। क्लियर? ये तो हम लोग देख चुके हैं पहले। हमें क्या करना है, सबसे पहले देखना है कितने टाइप के ऑर्बिटल्स होते हैं या कितने टाइप के सबसेल्स होते हैं। तो जो सबसेल्स हैं वो होते हैं एस, पी, डी और एफ। अभी इस एस, पी, डी, एफ के अंदर ऑर्बिटल्स कितने टाइप्स के होंगे और उनकी शेप क्या होगी हमें चेक करना है। तो सबसे पहला हमारे पास में एस सबसेल, S subshell has only one orbital, itself known as S orbitals, है ना, उसको एस ऑर्बिटल ही कहा जाता है। तो एस सबसेल के अंदर एक ही ऑर्बिटल होगा और उसकी जो शेप होगी वो होगी सर्कल, इस तरीके से। ये मान लीजिए आपके पास में हम लोगों ने अगर यहाँ पे एक्सिस बना भी दिए तब भी वो इलेक्ट्रॉन्स चारों तरफ पाए जाएँगे, ठीक है। The probability of finding the electron, the probability of finding the electron, finding the electron in s orbital is non directional. ये क्या होती है? नॉन डायरेक्शनल, मतलब कोई डायरेक्शन नहीं है। हम लोगों ने इसकी जो ऑर्बिटल की शेप देखी वो देख ली सर्कल में। तो अगर ये सर्कल में एक तरीके से कोई सा भी एक्सिस ले लो, यहाँ पर एक्स ले लो, वाई ले लो, जेड ले लो, ये एक सर्कल में बना हुआ है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन कहीं भी मिल सकता है आपको, है ना, चारों दिशाओं में मिल सकता है। इसलिए हम लोग इसको क्या बोल रहे हैं? नॉन डायरेक्शनल। कोई डायरेक्शन ही नहीं है, कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं है कि इसी डायरेक्शन में आपको जाओ और आपको वहाँ पे इलेक्ट्रॉन मिल जाए। ये तो ऐसा हो गया कि भगवान राम जी ने सारे वानरों को भेज दिया, जाओ सीता को ढूंढ के लाओ, एक पूरब, एक पश्चिम, एक उत्तर, एक दक्षिण, ठीक है। तो बिल्कुल वैसा चल रहा है यहाँ पे। तो, तो ये क्या हो जाएगा? नॉन डायरेक्शनल। हमें डायरेक्शन पता ही नहीं है किस डायरेक्शन में हमें जाना है। ओके, चलो आगे चलते हैं। ये एस सबसेल था और उसके अंदर सिर्फ एक ऑर्बिटल होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? S orbital. Clear? Second, P subshell. P subshell में it has three orbitals. P subshell में कितने होते हैं? थ्री ऑर्बिटल्स होते हैं, that is P X, P Y, P Z, है ना। कौन कौन से होंगे वो? पी एक्स, पी वाई और पी जेड। अब देखो इनकी शेप देखनी है हमें। सबसे पहले P X orbital. P X का मतलब यह है कि वहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन पाए जाएँगे वो एक्स एक्सिस पे पाए जाएँगे, है ना। ये एक्स मान लीजिए, क्लियर। वो ये बोलना चाह रहा है कि यहाँ पे जो ऑर्बिटल है पी एक्स, वहाँ पे electron, the probability of finding the electron only on the X axis, वो कहाँ पे मिलेंगे आपको इलेक्ट्रॉन्स? एक्स एक्सिस पे मिलेंगे। इसका मतलब यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं दे है, they have directional properties. The electrons which present in the P subshells या पी ऑर्बिटल्स हैज डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज, है ना, डायरेक्शनल प्रॉपर्टी होगी उनके पास में। क्लियर? तो इलेक्ट्रॉन कहाँ पाए जाएँगे? एक्स पर, ये एक्स पर पाए जाएँगे।
इसको बोलेंगे हम लोग पी एक्स। इलेक्ट्रॉन कहां पे मिल रहे हैं आपको? एक्स एक्सिस पर। इसका मतलब यहां पर जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो डायरेक्शनल होंगे, डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज रखेंगे। क्लियर? आगे चले, ये था पी एक्स। इसके बाद में हम लोग देखेंगे पी वाई। अच्छा, ये ध्यान रखो, इसकी जो शेप है उसको क्या बोलते हैं? डंबल। डंबल वो ऐसे उठाते हैं, ऐसे डंबल देखिए आपने डंबल उठाए, देखो डंबल ऐसे उठाते हैं। तो जो डंबल उठाते हैं ना उस आकार का दिख रहा है, देखो ये उठा लो ऐसे करके, एक्सरसाइज कर लो इससे। तो पी एक्स ऑर्बिटल। अगला है P Y orbital. P Y orbital का मतलब ये हो जाएगा the electrons present on the Y orbit, Y axis, है ना। तो वाई एक्सिस पे इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, मतलब ये भी क्या होंगे, डायरेक्शनल होंगे। इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जो पाए जाएंगे वो भी क्या होंगे, डायरेक्शनल होंगे। और यहाँ पर भी जो शेप है वो क्या होने वाली है आपके, मान लीजिए वाई एक्सिस है, शेप तो यहाँ पर भी डंबल ही है, बट डिफरेंस क्या आया, हम लोगों ने एक्स एक्सिस चेंज कर दिया, है ना। एक्सिस यहाँ पे एक्स था, वहां पे क्या कर दिया, वाई। क्लियर? यहाँ पे अभी भी जो है शेप डंबल ही है और इलेक्ट्रॉन जो है वो वाई एक्सिस पे आ गए, और वाई एक्सिस पे इलेक्ट्रॉन आ गए तब भी वो क्या है, डायरेक्शनल, डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज रखते हैं। ज्यादा कुछ चेंज कर नहीं रहे हम लोग, डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज है उनके पास। तो ये हो जाएगा आपके पास में P Y orbital, P Y orbital. Clear? इसके बाद में हम लोग देखेंगे P Z orbital, P Z orbital. P Z orbital का मतलब क्या होगा भाई? पी जेड ऑर्बिटल का मतलब होगा कि वहां पे जो इलेक्ट्रॉन्स पाए जाएंगे, the probability of finding electrons are present on the Z axis. Electron कहां पाए जाएंगे? जेड एक्सिस पे पाए जाएंगे। तो मान लीजिए आपको जेड बनाना है, कैसे बनाओगे? देखो ये वाई, ये एक्स, ये जेड। क्लियर? इसको मान लीजिए हम लोगों ने नाम दे दिया जेड एक्सिस, तो इलेक्ट्रॉन मिलेगा यहां पर, ठीक है। इसको बोलेंगे हम लोग जेड एक्सिस और इस ऑर्बिटल का नाम हो जाएगा पी जेड ऑर्बिटल। शेप कौन सी इसकी? अभी भी डंबल ही है, और electrons are present on the Z axis, और एक्सिस पे पाए जाने पे इलेक्ट्रॉन क्या होंगे यहाँ पे, डायरेक्शनल। इलेक्ट्रॉन जो है डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज रखेंगे। एस में तो सब क्या थे, नॉन डायरेक्शनल। ओके, चलिए, तो एक्सिस पता पड़ गया हमें सभी के, पी एक्स, पी वाई और पी जेड के, और ये शेप होती है इनकी कौन सी, डम्बल। अगला देखिए, नोट कर लीजिए इसको, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगला है आपके पास में D subshell. It has five orbitals. इसके पास में क्या होते हैं, डी सबसेल के पास में फाइव ऑर्बिटल्स होते हैं, that is D X Y, D Y Z, D Z X, D X square Y square और डी जेड स्क्वायर। क्लियर? ये पाँच जो हैं आपके पास में यहां पर ऑर्बिटल्स होते हैं डी सबसेल में, D X Y, D Y Z, D Z X, D X square Y square, D Z square. इसको इस तरीके से दिखाते हैं हम लोग जब क्वेश्चंस करते हैं ना, तो हम लोग इसी तरीके से दिखा देते हैं इसको, five, one two three four five. Clear? किसी को भी कोई सा भी नाम दे सकते हो आप अभी के लिए। ओके, एक एक करके सभी की शेप देखेंगे। तो सबसे पहले है आपके पास में डी एक्स वाई ऑर्बिटल। अच्छा, यहां पर एक चीज ध्यान देने योग्य है क्या, कि यहां पर जो पांच ऑर्बिटल्स हम लोगों ने लिखे हैं, इनमें से तीन ऑर्बिटल के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो तो एक्सिस के बिटवीन, बिटवीन द एक्सिस पाए जाते हैं, है ना, और जो दो ऑर्बिटल्स हैं उनमें जो इलेक्ट्रॉन है वो एक्सिस पे पाए जाते हैं। ये चीज ध्यान रखना। क्लियर? तो यहां पर दो तरह के ऑर्बिटल्स हैं where the electrons, the probability of finding the electrons in between the axis, है ना, ये वाले, ये तीनों क्या हैं, इनमें इलेक्ट्रॉन एक्सिस के बिटवीन पाए जाते हैं, और इन दोनों में the probability of finding the electrons present on the axis, ये एक्सिस पे पाए जाते हैं। क्लियर? तो सबसे पहले एक एक करके देख रहे हैं। ये है D X Y orbital. D X Y की शेप देखो कैसी होगी। ये हम लोगों ने ले लिया वाई, ये ले लिया एक्स, ये हो गया एक्स और ये हो गया वाई।
क्लियर? इलेक्ट्रॉन एक्स और वाई के बिटवीन, मैं बोल चुका हूं आपको, दो तरह के यहां पे इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं डी सबसेल के अंदर, है ना। वो डिपेंड करते हैं किस पे, ऑर्बिटल्स पे। तो तीन तरह के ऑर्बिटल जो है वो इलेक्ट्रॉन एक्सिस के बिटवीन रखते हैं, और दो ऑर्बिटल ऐसे हैं जो इलेक्ट्रॉन क्या पसंद करते हैं कि कहां रहे वो, एक्सिस पे रहे। क्लियर? तो एक्स वाई के मध्य इलेक्ट्रॉन है, ये लो, ये लो, इसको बोलते हैं double dumbbell shape, double dumbbell shape, ठीक है। Electrons are present in between the axis, in between the axis. और कौन सा एक्सिस है यहां पर, एक्स और वाई, तो उसको हम लोग क्या नाम दे देंगे, डी एक्स वाई। तो यहां पर इलेक्ट्रॉन कहां प्रेजेंट है, एक्स और वाई के between, between the X and Y. Okay, तो ये था आपके पास में X Y orbital, double dumbbell shape, X और वाई के बीच में। क्लियर? अब जैसे मुझे वाई जेड बनाना है, जेड एक्स बनाना है, अब थ्री डी में बनाना इसको पॉसिबल नहीं है भाई साहब। पहली बात तो ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया। अब मैं इसको क्या करूं, एक्स और इसको करूं जेड। अब जेड ऐसा नहीं रहेगा बिल्कुल, अगर ये वाई है तो जेड क्या आएगा, बाहर निकला हुआ आएगा ऐसे। अब मैं बाहर तो बना नहीं सकता ऐसे आपको, है ना। तो मैं क्या करने जा रहा हूं, डी एक्स वाई है, डी वाई जेड, मैं यहाँ पे एक्सिस चेंज करूंगा सिर्फ। आपको इसको थ्री डी में इमेजिन करना है, है ना, लेकिन टू डी में इसी तरीके से बना सकते हैं। ये एक्स वाई है, अब एक्सिस चेंज कर दोगे वाई जेड, फिर एक्सिस चेंज कर दोगे जेड एक्स, शेप तो यही रहने वाली है ना, है ना। तो देखो ये एक्स वाई हो गया, डी वाई जेड। हम लोग क्या कर रहे हैं, एक्सिस चेंज कर रहे हैं, वाई और इसको कर दिया जेड। इलेक्ट्रॉन तो अभी भी यहां पे कहां मिलने वाले हैं आपको, between the axis, D Y Z. Clear? D Y Z के अंदर वाई और जेड के बिटवीन इलेक्ट्रॉन पाए जाएंगे। उसी तरीके से D Z X, axis change कर दो सिर्फ, डी जेड एक्स, ये देखो, ये एक्स कर दो, ये जेड कर दो, ये इलेक्ट्रॉन आ गए, डबल डंबल शेप। क्लियर? ये ऑर्बिटल की शेप है जिसमें इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। ओके, तो तीन ऑर्बिटल ऐसे हैं डी सबसेल में जहां पे इलेक्ट्रॉन कहां पाए जाते हैं, एक्सिस के मध्य, है ना, एक्सिस के बीच में। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, D X square Y square ये निकालें। भैया माइनस नहीं है, पहली बात तो बता दूं मैं आपको, डैश लगा रखा है सिर्फ, बहुत से बच्चे इसको माइनस करते हैं, एक्स में से वाई गया तो sir X square Y square sir X plus Y X minus Y, very good, है ना। बहुत से आए ऐसे नमूने आए मेरे लाइफ में पिछले कुछ सालों में। क्लियर? तो देखो ये माइनस नहीं है, पहली बात तो सुन लेना। एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर में ये एक्स है और ये वाई है, ठीक है। एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर में इलेक्ट्रॉन कहाँ पाए जाते हैं? एक्सिस पर, on present on the axis. तो देखो ये एक्सिस पे प्रेजेंट है इस तरीके से, ये एक्स ये वाई, इसको बोलते हैं double dumbbell shape, X and Y पे। तो ये हो जाएगा आपके पास में एक्स और वाई। अब डिफरेंस इनमें और इनमें दिख रहा होगा आपको, ये एक्सिस पे इलेक्ट्रॉन्स है। क्लियर? अगला है D Z square, D Z square. D Z square में देखो क्या होता है, मान लीजिए आपके पास में ये जेड एक्सिस है, है ना, थोड़ी बड़ी बना देते हैं। ये आपके पास में क्या है, जेड एक्सिस। अब मैंने यहां पे बनाया एक डंबल बना दिया डी जेड, है ना। अब देखो इसमें क्या होता है बच्चों, एक रिंग होती है यहां पर, जो है एक रिंग होती है इधर चारों तरफ एक रिंग घूमती रहती है ऐसे। मतलब ये पेन ले लिया मैंने, उस पेन के चारों तरफ ये डंबल हो गया आपका पेन, इसके चारों तरफ एक रिंग घूमती रहेगी ऐसे, जैसे वो भगवान श्री कृष्ण का वो घूमता था चक्र, बिल्कुल वैसे एक रिंग घूमती रहेगी यहाँ पे, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलेंगे D Z square, D Z square ये ऑर्बिटल का नाम है। क्लियर? यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन कहाँ पाए जाएंगे? एक्सिस पर। क्लियर? तो ये आती है आपकी शेप ऑफ द ऑर्बिटल्स। कल हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट फ्रेश टॉपिक स्टार्ट करेंगे, क्योंकि अगर मैंने अभी स्टार्ट किया तो खत्म नहीं होने वाला हूँ, ठीक है, बीच में रह जाएगा। तो कल हम लोग स्टार्ट करेंगे क्वांटम नंबर्स, है ना। तो आज के लिए इतना रखते हैं, कल फिर मिलते हैं। Thank you very much.